के क्षेत्र में लगातार काम किया, उसको आगे बढ़ा रही है। हमारे श्री चेतन गुरुंग जी एवं खेल विभाग से आए हुए सभी अतिथिगण, खेल संघ से जुड़े हुए और खिलाड़ियों के प्रोत्साहन के लिए लगातार काम करने वाले सभी हमारे आए हुए प्रतिनिधिगण, सभी सम्मानित अतिथिगण, हमारे कोच, शिक्षक, प्रशिक्षक, हमारे पत्रकार मित्र भाई सुनील पांडे जी एवं सभी उपस्थित हमारे पत्रकार मित्रों, छायाकार बंधुओं और जिनके निमित्त आज ये समारोह यहाँ पर आयोजित किया गया है, ऐसे मेरे सभी प्रिय खिलाड़ी भाइयों और बहनों, मैं आप सबको सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल के लिए आप सब लोग गोवा जा रहे हैं। आप सभी हमारे प्रतिभावान खिलाड़ी हैं और हम सबको आपसे बड़ी उम्मीद है। अभी रेखा जी ने यहाँ से बताया कि आप सबसे बहुत अपेक्षाएँ हैं कि आप लोग इस बार अच्छा प्रदर्शन करेंगे, अच्छा प्रदर्शन के अलावा बेहतरीन प्रदर्शन करेंगे और जो पिछला हमारा प्रदर्शन है उस प्रदर्शन से आगे बढ़ते हुए, उससे सबक लेते हुए निश्चित रूप से एक कीर्तिमान स्थापित करेंगे। मैं आप सबको अपनी ओर से बहुत बधाई देता हूँ, बहुत शुभकामनाएँ देता हूँ और भगवान <clears throat> बाबा बद्री विशाल से, बाबा केदार से, हमारे उत्तराखंड के सभी देवी देवताओं से, बाबा जागेश्वर से, भगवान आदि कैलाश से आप सबकी उज्जवल भविष्य की भी कामना करता हूँ। मुझे पूरा विश्वास है कि राष्ट्रीय खेलों में आप सभी अपनी कुशल प्रतिभा के दम पर, अपनी योग्यता, क्षमता, दक्षता और जो आपने प्रशिक्षण प्राप्त किया है उस प्रशिक्षण से निश्चित रूप से आ, मेरे मन में कोई संशय नहीं है कि आप लोग अपना बेस्ट देने का काम करेंगे और देवभूमि उत्तराखंड का नाम रोशन करेंगे। भाइयों बहनों, हमारा सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का शुभारंभ हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 28 अक्टूबर को किया जाएगा और हम सब जानते हैं कि उनके प्रधानमंत्री बनने के बाद किस प्रकार से खेलों का, खिलाड़ियों का प्रोत्साहन हुआ है, उनका उत्साहवर्धन हुआ है।
और किस प्रकार से वो स्वयं व्यक्तिगत रुचि लेकर, अभी भी मैं देख रहा था कि जो खिलाड़ी हमारे विभिन्न विभिन्न खेलों में भाग लेकर आए, उनका उन्होंने समारोह आयोजित किया। जब खिलाड़ी खेलने जाते हैं, उन्हीं से प्रेरणा लेकर हम लोगों ने भी सोचा कि आप सब लोग खेलने जा रहे हैं तो आप सबका एक समारोह यहाँ पर होना चाहिए। और प्रधानमंत्री जी ने ये परिपाटी देश के अंदर शुरू करी है कि जब हमारे खिलाड़ी खेलने जाते हैं तो भी उनका समारोह होता है, जब खेल कर आते हैं तब भी समारोह होता है, जीत जाते हैं तो तो समारोह होता ही होता है, अगर थोड़ा पीछे रह जाते हैं तो भी समारोह होता है, तो भी उनसे बात करते हैं। ये देश के अंदर पहली बार उन्होंने शुरू किया है और हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है, प्रसन्नता की बात है कि हमारे ओर से राष्ट्रीय खेलों में इस बार गोवा में आयोजित होने वाले इस पूरे खेल में, इस राष्ट्रीय खेल में 240 सदस्यीय टीम हमारे यहाँ से जा रही है, जिसमें 177, इतना ही है ना अभिनव जी? 177 हमारे जो है खिलाड़ियों के साथ तिरसठ टीम ऑफिशियल्स हैं और यह टीम आप कह रही थी 25 में कि 26 में?
सर नहीं पच्चीस पच्चीस गेम्स में उन्होंने पार्टिसिपेट करना है।
25 खेलों में जो है प्रतिभाग करेंगी। मुझे बताया गया है कि 36वीं राष्ट्रीय खेलों में उत्तराखंड राज्य के 128 खिलाड़ियों द्वारा 17 खेल विधाओं में प्रतिभाग किया गया था, जो पहले वाला था। तो इस बार हम आगे बढ़े हैं और निश्चित रूप से ये हम सब लोगों के लिए, हम सब लोगों का उत्साहवर्धन भी है। और जब उत्साहवर्धन होगा, देखिए एक बात मैं बताऊं कि ऊर्जा शरीर में कितनी भी क्यों ना हो, जब तक मन में उत्साह नहीं होगा, मन में उमंग नहीं होगी, तो ऊर्जा जो है सही प्रकार से काम नहीं करेगी। इसलिए ऊर्जा से पहले उत्साह लाना और उमंग लाना ये हमारे खिलाड़ियों के लिए बहुत जरूरी है। और मुझे उम्मीद है कि जिस प्रकार से हमारा क्रम बनाया है, पिछली बार हमारी 17 खेल विधाओं में हमने भाग लिया, इस बार हम 25 खेल विधाओं में भाग ले रहे हैं, यानी कि 8 खेल विधाएं हमारी बढ़ गई हैं। तो ये कहीं ना कहीं हमारे ये उत्तरोत्तर हमारे विकास का और हमने जो प्रगति की है उसका एक, एक बानगी है। और इस बार की जो खेल विधाओं एवं खिलाड़ियों की संख्या में वृद्धि हो रही है, यह हम कह सकते हैं कि निश्चित रूप से हमारे यहाँ पर खेल, <clears throat> खेल संस्कृति उसका निरंतर रूप से विकास हो रहा है और ये हमारी प्राथमिकता में है।
आप सभी युवा खिलाड़ियों की ऊर्जा को देखकर मुझे यहाँ पर लग रहा है और मैं कह सकता हूँ कि जिस प्रकार भारतीय खिलाड़ियों ने इस बार एशियन गेम्स में प्रतिभाग करके अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाया है, उसी प्रकार आप सभी खिलाड़ी मेडल जीतकर अपना उत्कृष्ट प्रदर्शन करके देवभूमि उत्तराखंड का नाम, जिसके लिए डीके सिंह जी कह रहे थे कि अब देवभूमि, वीर भूमि, सैन्य भूमि और अब ये खेल भूमि के नाम से भी जानी जाएगी, क्योंकि मैं ऐसा मानता हूँ कि आप में से कोई खिलाड़ी भविष्य का इसी में से नीरज चोपड़ा बनेगा, आप में से कोई लक्ष्य सेन बनेगा, कोई वंदना कटारिया बनेंगी और ऐसे अनेकों आप जिन क्षेत्रों में भी, जिन खेलों में भी आप प्रतिभाग करेंगे, उनके जो लोग शीर्ष पर रहे हैं उसको आप प्राप्त करने का काम करेंगे और उससे भी आगे जाने का काम करेंगे, एक इतिहास बनाने का काम करेंगे। बताइए, आप इन खिलाड़ियों की तरह बेहतर प्रदर्शन करेंगे जिनके मैंने कुछ के नाम लिए और कुछ के मैं नहीं ले पाया? अरे जोर से बोलिए भाई। <laughs> करेंगे ना सब? चलिए, पदक जीतेंगे ना? जोर से बोलिए। देखिए अभी कुछ आधों की आवाज आ रही है, 25% लोग ही बोल रहे हैं इसमें से, उधर से तो बोले ही नहीं। पदक जीतेंगे ना? देवभूमि का नाम खेल भूमि में बदलेंगे, देवभूमि के साथ साथ खेल भूमि बनाएँगे। चलिए, बहुत अच्छा। हमारे, हमारी सरकार खिलाड़ियों के संवर्धन के लिए, खेल संस्कृति को विकसित करने के लिए, खिलाड़ियों के लिए हर संभव प्रयास कर रही है। अभी जैसा रेखा जी ने बताया कि हमने अभी कुछ दिनों पहले ही प्रतिभाशाली और उभरते हुए खिलाड़ियों के लिए खेल छात्रवृत्ति देने का निर्णय लिया था। मुझे खुशी है कि ये योजना प्रारंभ कर दी गई है और हम केवल कहते नहीं हैं। देखिए, ऐसा है, बातें बहुत बड़ी-बड़ी करने से मैं समझता हूं कि काम करना ज़्यादा अच्छा होता है, इसलिए कम बोलते हुए और जब काम हो जाए तभी हम बोलते हैं और जो हम बोलते हैं उसको निश्चित रूप से करते हैं। हम चाहते हैं कि खेल के मैदान में भी उत्तराखंड अग्रणी राज्य बने और इसी के तहत आ, हमारे खेल और खिलाड़ियों के लिए हम नई खेल नीति लेकर आए थे।
और ये नई खेल नीति भी खिलाड़ियों के प्रोत्साहन के लिए ही लाई गई थी कि खिलाड़ियों को हर प्रकार से उनके संवर्धन के लिए, उनके माता पिता बहुत बार मैंने देखा है, जब भी मैं खिलाड़ियों के बीच में आता हूँ तो ये बात ज़रूर देखता हूँ, क्योंकि मैंने बहुत साल पहले से बहुत सारे खिलाड़ियों में उत्कृष्टता देखी है, उनके अंदर योग्यता देखी है, क्षमता क्षमता देखी है, लेकिन साधन नहीं होने के कारण से माता पिता सामर्थ्यवान न होने के कारण से वो बहुत सारी प्रतियोगिताओं में भाग भी नहीं ले पाते। और कई बार लोग उनको विभिन्न विभिन्न प्रकार से भेजने का काम करते हैं, बहुत लोग आगे आते हैं हमारे देश के अंदर, हमारे खेल संघ आगे आते हैं, अन्य लोग भी आगे आते हैं। और जब वो पदक जीत जाते हैं तो फिर उनको इनाम देने वालों की भरमार हो जाती है, उनके पास भी टाइम नहीं होता कि किस किसको टाइम दें, किसको न दें। क्यों मुखर्जी जी, ऐसा ही है ना? तो हमने इस खेल नीति में ऐसा प्रावधान किया है कि हमारे खिलाड़ी जो चयन होकर जाएँगे तो उन खिलाड़ियों को खेलने जाने के लिए, वहाँ रहने के लिए, उनके खाने के लिए, इसमें नई खेल नीति में इन सभी चीज़ों को हमने किया है। अभी चूँकि धीरे धीरे ये सारी चीज़ें धरातल पर आएँगी और निश्चित रूप से एक बड़ा परिवर्तन हमारे खिलाड़ियों के लिए ये हमने करने का प्रयास किया है। खिलाड़ियों को जमीनी स्तर से खेल क्षेत्र में रुचि लेने के लिए 14 से 23 वर्ष के तक के खिलाड़ियों के लिए हमने मुख्यमंत्री खिलाड़ी प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत दो हजार रुपये प्रति माह छात्रवृत्ति एवं दस हजार रुपये प्रतिवर्ष संबंधित खेलों हेतु किट खरीदने के लिए भी इसका भी हमने प्रावधान किया है। पिछले साल जो हमने मुख्यमंत्री खिलाड़ी उदयमान योजना, उन्नयन योजना प्रारंभ की थी आठ से चौदह वर्ष के उभरते खिलाड़ियों के लिए, इसमें भी पंद्रह सौ रुपये प्रति माह छात्रवृत्ति दी जा रही है। अब तक प्रदेश में चार हजार के लगभग उभरते खिलाड़ियों को ये छात्रवृत्ति दी जा चुकी है। खिलाड़ियों को नियमानुसार त्वरित वित्तीय लाभ देने हेतु मुख्यमंत्री खेल विकास निधि की भी स्थापना की गई है। हमारे खिलाड़ियों के प्रतियोगिता एवं प्रशिक्षण शिविरों में यात्रा के दौरान किसी प्रकार की घटना होने पर आर्थिक सहायता की भी इसमें हमने प्रावधान किया है। प्रदेश सरकार विश्वविद्यालयों में व्यावसायिक पाठ्यक्रमों में जो एंट्रेंस के लिए पाँच प्रतिशत स्पोर्ट्स कोटे की व्यवस्था करने के लिए भी हम इसकी भी नियमावली बनाने जा रहे हैं।
इसके साथ ही निजी खेल क्षेत्रों के माध्यम से खेल अवस्थापना सुविधाओं के निर्माण हेतु अनुदान दिए जाने की भी व्यवस्था हमने की है। अभी रेखा जी ने बताया कि राज्य के अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय स्तर के जो खिलाड़ी हैं, उनको आउट ऑफ टर्न उनको सेवा प्रदान किए जाने की व्यवस्था की गई है, जिसको हम लोग लागू भी कर रहे हैं जल्दी और उसको हाँ विज्ञप्ति उसकी जारी हो गई है और उसमें हमने 10 साल का प्रावधान किया है, वो सब आप सबको जानकारी में है। और इसके साथ साथ ही जो अभी रेखा जी ने कहा, हम लोग लगातार इसके लिए प्रयास कर रहे हैं और हमारी प्राथमिकता भी है। हम चाहते हैं कि हमारे खिलाड़ियों को जो राज्य की सेवाएँ हैं उनमें चार प्रतिशत का जो खेल कोटा है वो पुनः प्रारंभ हो, इसकी हमने शुरुआत की है और यह भी अंतिम चरण में है। तो ऐसे अनेकों कार्य जो भी हमारे खिलाड़ियों के लिए जरूरी हैं, खिलाड़ियों के प्रोत्साहन के लिए जरूरी हैं, उनके आगे बढ़ने के लिए जरूरी हैं, उनके करियर के निर्माण के लिए जरूरी हैं। क्योंकि पहले की तरह अब नहीं है कि कहते थे लोग कि खेलोगे कूदोगे कुछ नहीं बनोगे, तो अब तो खेलोगे कूदोगे तो हर क्षेत्र में आगे जाओगे, हर क्षेत्र में अव्वल रहोगे, हर क्षेत्र में आपको पहचान मिलेगी और अपनी पहचान के साथ साथ प्रदेश का और देश का नाम भी बढ़ाने का काम आप सबके माध्यम से होना है। इसलिए मैं आज के अवसर पर आप सब आप सबसे अपने युवा खिलाड़ी भाई बहनों से कहना चाहता हूं कि दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ एक संकल्प लेकर आप आगे बढ़ें और परिश्रम करें, मेहनत करें और अपना संकल्प जब जीवन में ले लें कि अब मुझे खेल के क्षेत्र में ही आगे जाना है, इसमें पदक प्राप्त करना है, इस क्षेत्र में इतने आगे तक जाना है, मुझे पुराना इस रिकॉर्ड को क्रॉस करना है, वो संकल्प लेकर उसमें फिर किसी प्रकार के कोई विकल्प का जो है कोई विकल्प ही ना रखें। अगर आपने विकल्प सोच लिया तो फिर आपका संकल्प पूरा नहीं होगा और संकल्प पूरा करना है तो उसमें किसी प्रकार का विकल्प नहीं लाना है। अगर आपने विकल्प के बारे में सोच लिया तो फिर संकल्प आपका टूट गया और जब संकल्प टूट गया तो रास्ते आपके भटक गए, मंजिल आपकी ओझल हो गई, सपने आपसे रूठ गए और मार्ग इतना लंबा हो गया जिस रास्ते से चल रहे हैं जो समाप्ति नहीं होने वाला है। इसलिए किसी भी प्रकार का विकल्प अपने संकल्प में नहीं लाना है। Mission has no option, mission में कोई ऑप्शन नहीं है और आगे ही बढ़ते जाना है, आगे ही बढ़ते जाना है, तो निश्चित रूप से आपको लक्ष्य प्राप्त होगा, आपकी मंजिल प्राप्त होगी। और हम सब के सामने जीवन में सबके सामने चुनौतियां आती हैं, चुनौतियां आती हैं, समस्याएं आती हैं। उन चुनौतियों को हमेशा अवसरों में बदलने का हम सबके अंदर एक विश्वास होना चाहिए कि कोई भी चुनौती आएगी, कोई भी समस्या आएगी तो हम उसको अवसर में बदलेंगे। अवसर में बदलकर उस चुनौती को आसानी से पार करेंगे। और इस आपके पूरे अभियान में, आपके इस संकल्प में आपकी सरकार, राज्य की सरकार आपके साथ खड़ी है, पूरी सरकार आपके साथ खड़ी है। मैं एक बार फिर से आप सभी को अपनी ओर से बहुत बधाई देते हुए, बहुत शुभकामनाएँ देते हुए, और अभी जो इस वर्ष हमारे लिए एक, चूंकि इसलिए और भी महत्वपूर्ण है ये वर्ष, क्योंकि इसके अगले वर्ष अड़तीसवें जो राष्ट्रीय खेल हैं, वो अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल के आप सभी लोग मेजबान होने वाले हैं। इसलिए जरूर हम कुछ न कुछ ऐसा वहां से करके आए। और हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने पिथौरागढ़ में भी राष्ट्रीय खेलों की तैयारियों के बारे में, उनके बारे में हम सब लोगों को, प्रदेशवासियों को उन्होंने अपनी तरफ से बहुत शुभकामना दी है कि हम लोग एक अलग प्रकार से पूरे हिंदुस्तान के अंदर जितने राष्ट्रीय खेल हो रहे हैं उसमें भी नवाचार लाने का काम, आने वाले जो हमारे लोग हैं, अतिथि हैं, उन सब का इस प्रकार से आतिथ्य करेंगे कि वास्तव में जैसे अभी हमने जी ट्वेंटी के कार्यक्रम किए, उस जी ट्वेंटी की सबमिट में जो देश दुनिया के डेलीगेट्स आए थे, वो उत्तराखंड का एक अच्छा अनुभव, अच्छा अनुभव नहीं, बहुत अच्छा अनुभव लेकर यहाँ से गए। उसी प्रकार से खेल के क्षेत्र में भी हम लोग करेंगे। और मैं प्रधानमंत्री जी का बहुत आप सबकी तरफ से, सभी खिलाड़ियों की तरफ से, देवभूमि उत्तराखंड के वासियों की तरफ से उनका आभार व्यक्त करना चाहता हूं, उनका धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने, आपने देखा होगा पूरे कार्यक्रम के बीच में हमारे सभी पदक जीतने वाले खिलाड़ियों के लिए उन्होंने मोबाइल का फ्लैश ऑन करवा के सभी लोगों को जो है कहीं ना कहीं उनका सम्मान करने का काम, उन सबका अभिनंदन करने का काम किया था। और पूरे देश के अंदर उस बात की चर्चा हुई थी कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने सीमांत क्षेत्र में उत्तराखंड के खिलाड़ियों का इस प्रकार से प्रोत्साहन किया। मैं आपकी तरफ से उनका धन्यवाद करता हूं और आप सबको फिर से बहुत शुभकामनाएं करता हूं और आशा करता हूं कि इस बार के राष्ट्रीय खेलों में आप अपना सर्वोत्तम प्रदर्शन करते हुए अधिक से अधिक पदक प्राप्त करके, अच्छे से अच्छा खेल करके और एक इतिहास बनाने का काम करेंगे और राज्य को गौरवान्वित करने का काम करेंगे। मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड, भारत माता की।